Dear students, good morning. आज हम इंग्लिश शॉर्ट स्टोरीज़ से पहले लेसन the gold watch, सोने की घड़ी, इसका अध्ययन करेंगे, जिसे लिखा है Ponjikkara Raphy ने। तो शॉर्ट स्टोरी में आपको एक्सप्लेन नहीं करना होता है, आपको शॉर्ट स्टोरी को समझना है। वर्ड मीनिंग मैं आपको बताता रहूँगा, आप उन्हें लिखते रहें और स्टोरी को समझें और अंत में जो दिए गए क्वेश्चन हैं उन्हें करने का प्रयास करें। ये कहानी है संकू, जो एक मजदूर है, उसकी कहानी है। शीर्षक इसका है the gold watch, सोने की घड़ी। तो वो किस प्रकार से संकू उस घड़ी को चुराना चाहता है, क्या-क्या उसकी मुसीबतें थीं, क्या-क्या परेशानियां थीं, जिसके बारे में इस लेसन में बताया गया है। लेसन स्टार्ट करते हैं। As on many previous nights, कई प्रीवियस मीन्स पूर्व, पहले की, नाइट्स रातों की तरह से, कई पूर्व की रातों की तरह से Sanku could not get any sleep. Sanku could not get, Sanku नहीं सो सका था, सो पाया था, that night उस रात को भी। He turn and tossed, turn and tossed means होता है करवटें बदलना, यहाँ पर करवटें बदलना है। इन हिज बेड, वो अपने बिस्तर में करवटें बदलता रहा था, but it was no use, लेकिन उनका कोई लाभ नहीं हुआ। The more, जितना ज़्यादा और अधिक, ही थॉट, वह सोचता गया। The worse, उतना ही खराब, ही फेल्ट, उसने महसूस किया। ही क्लोज्ड हिज आइज, उसने अपनी आंखें बंद कर ली। And lay on his torn mat, और अपनी फटी हुई फटी मैट पर लेट गया। इन डार्कनेस, अंधकार में। And yet he could see, फिर भी वह देख सकता था, इट इसे, एज क्लियरली, उतना स्पष्ट रूप से, एज ड्यूरिंग द डे, जितना दिन के मध्य में वह देख सकता था, उसे दिखाई दे रहा था। The deserted office room, deserted means निर्जन, ऑफिस रूम कार्यालय का कक्ष या कार्यालय आप उसे कह सकते हैं। तो निर्जन कार्यालय उसे दिख रहा था। When everyone had gone, जब प्रत्येक व्यक्ति बाहर गया था, फॉर रेस्ट, आराम करने के लिए, और फॉर लंच अथवा लंच करने के लिए। लंच दिन का भोजन होता है। द ग्लास विंडो, वह शीशायुक्त खिड़की, वाज ओनली थी केवल, पार्टली क्लोज्ड, आंशिक रूप से बंद। पार्टली क्लोज मीन्स होता है आंशिक रूप से बंद। वह शीशे की बनी हुई खिड़की, शीशे की विंडो आंशिक रूप से बंद थी। ऑन वन एंड, एक किनारे पर, द टेबल, उस टेबल के, इनसाइड वर, तो वहाँ लगे हुए थे, a few fat, few means कुछ, फैट मोटे मोटे वॉल्यूम्स पुस्तकों के संग्रह, तो कुछ मोटे मोटे पुस्तकों के संग्रह एक तरफ रखे हुए थे। एट द अदर एंड, और दूसरे सिरे पर, ए पेन, एक पेन था, एन इंक बॉटल, एक इंक की बॉटल थी, एंड सो फोर्थ, और अन्य इसी प्रकार की सामग्री थी। एंड इन द बिटवीन, और मध्य में, वाज ए गोल्ड वॉच, एक सोने की घड़ी थी, विद इट्स गोल्ड चेन, अपनी उसकी जो चेन थी वो बनी हुई थी किसकी, सोने की बनी हुई थी, गोल्ड चेन की। Placed on a book, placed on रखी होती थी, ऑन ए बुक एक पुस्तक पर। ओपन द विंडो, खिड़की को खोलो। स्ट्रेच आउट, स्ट्रेच मीन्स होता है फैलाना, और फैलाओ योर हैंड, अपने हाथ को, अबाउट ए फुट, लगभग एक फीट आप अपने हाथ को फैलाएं, and you can pick it up, और आप इसे उठा सकते थे। Everyone is out for lunch, प्रत्येक व्यक्ति लंच करने के लिए बाहर गया होता था। नोबडी विल नो, और कोई इसे जान भी नहीं पाएगा। Sanku remembered his efforts, Sanku को याद था, हिज एफर्ट्स उसके प्रयास, जो उसने प्रयास किए थे उसे उठाने के, उसे चोरी करने का, तो उसने जो भी प्रयास किया था वो उसे याद था। हिज कावर्डिस, उसकी कायरता, एंड हिज वैसिलेशन, और उसके संकोच ने उसे, during the past few days, पिछले कुछ दिनों से, पिछले कुछ दिनों से वह उस घड़ी को चुराने का प्रयास कर रहा था, परंतु हर बार उसकी कायरता और उसके संकोच ने उसे रोक दिया था। He had never seen anyone there, he had never seen, उसने कभी नहीं देखा था, किसी भी व्यक्ति को, देयर वहाँ पर, एट दैट टाइम उस समय, उस समय उसे कोई व्यक्ति वहाँ पर दिखाई नहीं दिया था। एंड येट और फिर भी, ही हैड बीन अफ्रेड, फिर भी वह भयभीत था, वह डरता था। ही हैड ट्रेम्बल्ड, वह कांप उठता था। And felt breathless, felt breathless और अपने आप को श्वास रहित, यानी बिना श्वास के उसके लगता था उसकी सांस रुक गई है, ऐसा पाता था। दैट इज़ वाई, यही कारण है कि he had refrained from, refrained from मतलब स्टॉप, यही कारण है कि उसने रोक दिया था टेकिंग द वॉच, उस घड़ी को चुराना, उस घड़ी को लेना, एवरी टाइम हर बार, हर बार उसने घड़ी को लेने से अपने आप को रोक दिया था। It would, it would not do put it off any longer. तो पुट इट ऑफ मीन्स स्थगित करना। वो कहता है कि इसे अब और स्थगित नहीं कर सकता, एनी लॉन्गर और अधिक, तो और अधिक समय के लिए इसे टाल नहीं सकता था, वो पोस्टपोन नहीं कर सकता था। Put it off, put off means postpone करना, स्थगित करना। If he thought any further, if he thought यदि उसने सोचा, एनी फर्दर और अधिक, he would not be able to do anything, he would not be able वह नहीं समर्थ होगा, टू डू एनीथिंग कुछ भी करने में। यदि वह इस पर अधिक सोचता रहा, विचार करता रहा, तो कुछ भी नहीं कर पाएगा। He might even blurt out his intention, he might even blurt out, blurt out बुदबुदा देना, वो कभी कभी बोल पड़ता था, बुदबुदा पड़ता था। हिज इंटेंशन अपने इरादे के बारे में, इंटेंशन इरादा, एक्सीडेंटली अचानक से, अचानक से कभी कभी उस घड़ी को चुराने के बारे में वह बोल पड़ता था। So he must take it tomorrow, इसलिए ही मस्ट टेक इट, वह इसे उठ ले लेगा, उठा लेगा, टुमारो कल। फिर सोचता है suppose he did not, suppose मान लो ही डिड नॉट वो ऐसा नहीं कर पाया। संकू थॉट, संकू थॉट, संकू के विचार began to linger, linger means ठहर गए, तो ठहर गए ओवर हिज थॉर्नी प्रॉब्लम्स, उसकी थॉर्न मीन्स कांटा होता है, कटीली समस्याएं, thorny problems of his life उसके जीवन की, संकू के विचार उसके जीवन की कटीली समस्याओं पर जाकर ठहर गए। टुमारो कल, वुड बी होगा, the third day of the month महीने का तीसरा दिन होगा।
इन अनदर थ्री डेज, अगले तीन दिनों में, he would get his pay, he would get उसे मिल जाएगा, हिज पे उसका वेतन, अगले तीन दिनों में उसका वेतन उसे मिल जाएगा। कितना वेतन मिलेगा? Thirteen rupees for thirteen days, तेरह रुपये, और वो भी किसके लिए? तेरह दिनों के लिए। ही हैड टू पे, उसे चुकाने थे, four and half rupees, four means चार, एंड हाफ और आधा अर्थात साढ़े चार रुपये, फॉर द परचेजेस, उन खरीदारियों के लिए, परचेज मीन्स खरीदना होता है, परचेजेस खरीदारियाँ, एट द स्टोर, जो उसने स्टोर से की थी। There would be a balance, तो कहता है देयर वुड बी बैलेंस, वहाँ बचेगा, शेष रहेगा, बैलेंस शेष, अवशेष बचेगा इतना, एट आठ एंड ए हाफ रूपी और आधा रुपया अर्थात साढ़े आठ रुपये। इसके बाद उसके पास के साढ़े आठ रुपये बचेंगे। ही हैड रिपेड, उसे पुनः वापस लौट करने थे, ओनली फाइव, पाँच रुपये, आउट ऑफ टेन रुपीज़, दस रुपयों में से, दस रुपयों में से पाँच रुपये उसे और चुकाने थे। ही बारोड, जो उसने उधार लिया था, बारो में उधार लेना, फ्रॉम द फंड, अपने फंड से। द प्रीवियस मंथ, पहले महीने में, पूर्व के महीनों में, टू गो होम, घर जाने के लिए, for his mother's death anniversary, अपनी माँ की डेथ एनिवर्सरी बरसी पर, अपनी माँ की बरसी पर जाने के लिए जो उसने अपने फंड से दस रुपये लिए थे उसमें से उसे पाँच रुपये चुकाने थे। नो ही मस्ट पे, नहीं वो सोचता है नहीं, he must pay the remaining five, वो शेष पाँच रुपये चुका देगा, फाइव रुपीज़ पाँच रुपये विद इंटरेस्ट, इंटरेस्ट मीन्स ब्याज, तो ब्याज के साथ में चुका देगा। और ब्याज भी कितना पड़ता है आप देखें, एट सिक्स पैसे ए रूपी ए वीक, एक हफ्ते में एक रुपये पर छः पैसे, तो वैसे चुका देगा ब्याज के साथ में। फिर कहता है एट द टी शॉप, चाय की दुकान पर, ही ओड ओवर थ्री रुपीज़, उसने उधार ले रखे थे कितने, लगभग तीन रुपये, फॉर टू वीक्स, दो हफ्तों से। तो बिसाइड्स प्रीवियस एरियर्स, और इससे पहले का भी कुछ बक-, बकाया था, अमाउंटिंग लगभग कहता है ए रूपी एंड हाफ, डेढ़ रुपया। ही ओड, उसने और भी ऋण लिया था, ओ में से ऋण लेना, सिक्स रुपी, छः रुपये उसने लिए थे टू अली, अली को, उसे छः रुपये और देने थे अली को, फॉर सप्लाइंग एक्स्ट्रा राइस, अतिरिक्त चावल देने के लिए, अतिरिक्त चावल देने के लिए उसे छः रुपये अली को देने थे।
बीडीज बीड़ी एंड अदर ऑड्स और अन्य सामग्री, ऑड्स एंड एंड्स अन्य सामग्री। और उसकी अगली मुसीबत ये भी देखें, वन मंथ्स हाउस रेंट, एक महीने का किराया भी उसे देना था, और ये कितना था, वाज थ्री रुपीज़, तीन रुपये था, तो ये तीन रुपये से और चुकाने थे। In addition to these sums, इन रकमों के अतिरिक्त ही है टेकन उसने लिया था स्मॉल लोन्स, छोटे छोटे उधार लिए थे उसने, ऑफ ट्वेल्व पैसे, बारह पैसे, ट्वेंटी फाइव पैसे, पच्चीस पैसे, एंड फिफ्टी पैसे और पचास पैसे, फ्रॉम सेवरल पीपल, कई लोगों से उसने लिया था। And his wife had reminded, और उसकी पत्नी ने उसे याद दिलाया था। रिमाइंड मीन्स होता है याद दिलाना, हिम उसे टू डेज बिफोर, दो दिन पहले, दो दिन पहले उसकी पत्नी ने उसे याद दिलाया था। About one rupee to be paid, एक रुपया देने के लिए, टू द फिश वोमेन, मछली लाने वाली महिला को। तो मछली विक्रेता जो थी महिला, उसे एक रुपया देना था, यह याद दिलाया था दो दिन पहले उसकी पत्नी ने। संकू मेंटली एडेड अप, संकू ने मेंटली मीन्स मन में, एडेड अप जोड़ना शुरू किया, टोटल अमाउंट पूरी रकम, दैट ही नीडेड, जो उसे आवश्यकता थी, उसे कितनी रकम की आवश्यकता थी, उसने मन ही मन अनुमान लगाना शुरू किया। He was going to get, उसे प्राप्त होने जा रहा था, just eight and half rupees, उसे केवल साढ़े आठ रुपये मिलने जा रहे थे। व्हाट ही ओड, और जो उसने ऋण ले रखा था, वाज ट्वेंटी टू रुपीज़ थर्टीन पैसे, वो होता था ट्वेंटी टू रुपीज़ बाईस रुपये और तेरह पैसे। तो मिलने जा रहे थे साढ़े आठ रुपये, और जो उसका ऋण था वो था बाईस रुपये तेरह पैसे। He had other needs too, और उसकी अन्य आवश्यकताएं भी थीं। ही हैड बारोड थ्री, उसने उधार लिया था थ्री रुपीज़ तीन रुपये, फ्रॉम हिज वाइफ, अपनी पत्नी से, अपनी पत्नी से भी उसने तीन रुपये उधार लिए थे। This was out of sum, this was out of the sum, ये उस रकम से बाहर था, यानी उसके अतिरिक्त था। She had slowly saved up, जो उसने धीमे धीमे करके बचाया था। नाउ एंड देन, अब और तब, तो वो तीन रुपये उसने पत्नी से भी उधार लिए थे। और किस लिए बचाया था? इन ऑर्डर टू बाय, ताकि वह खरीद सके a waist chain, waist chain means करधनी, कमर में बांधने वाली, फॉर द यंगर चाइल्ड, छोटे बच्चे के लिए। ही हैड एश्योर्ड हर, अब संकू ने उसे आश्वासन दिया था, एश्योर मीन्स होता है आश्वस्त करना, संकू ने उसे आश्वस्त किया था that he would buy it, कि वह इसे खरीदेगा, आउट ऑफ his पे, अपने वेतन से, that month उस महीने के, उस महीने के वेतन से वह इसे खरीद कर दे देगा, ऐसा उसने अपनी पत्नी से वायदा किया था।